जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे सचिवालय सेक्रेटरीट या फिर कहूँ विधान परिषद भर्ती 2024। सचिवालय में भर्ती निकली हुई है, न्यू रिक्रूटमेंट है, ये मार्च की वैकेंसी है। इसके अलावा यहाँ पे इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है 2 अप्रैल 2024 से पहले पहले आप आवेदन कर सकते हो, ध्यान रखना। और यहाँ पे नोटिफिकेशन इसका जारी कर दिया गया है। ये जो वैकेंसी है ग्रेड फोर्थ लेवल पर है, यानी कि एक तरीके से लेवल फर्स्ट भी इसको कह सकते हैं या फिर सीधे शब्दों में इसको फोर्थ ग्रेड वाली वैकेंसी भी कह सकते हैं, क्योंकि कार्यालय सहायक वाली, दरबान वाली ये वैकेंसी है और इसमें सफाई कर्मी वाले पद भी ऐड है, लेकिन sarkari naukri है। और जो सैलरी है स्टार्टिंग वो बीस बाईस हज़ार के करीब आपको मिलेगी स्टार्टिंग सैलरी, और ये सैलरी आराम से तीस चालीस हज़ार के करीब हो जाती है एक साल के बाद में। पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे, शुरू से लेके एंड तक वीडियो देखना, कैसे आवेदन करना है, कितनी कट ऑफ जाती है, कैसे सिलेक्शन पाना है। इस चैनल पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पर भी जाके आप चेक कर सकते हो। दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे नई जो वैकेंसी निकली हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हो विज्ञापन संख्या जीरो तीन दो हज़ार चौबीस, यानी कि एक तरीके से 2024 वाली ये जो वैकेंसी है, यहाँ पे ये सचिवालय भर्ती है। ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभिक तिथि 18/3/2024 से लेके यहाँ पे 2/4/2024 तक है। ये देख लीजिए आप, यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन की तिथि यहाँ पे लिखी हुई है। इसके अलावा विधान परिषद या फिर सचिवालय अगर मैं कहूँ, उसमें ये वैकेंसी निकली हुई है। नीचे यहाँ पे बात कर लेते हैं किस पद पर ये वैकेंसी निकली हुई है, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे कार्यालय परिचारी, यानी कि एक तरीके से दरबान इसको कह लीजिए, सफाई कर्मी इसको कह लीजिए, ये वैकेंसी सचिवालय में है, यानी कि अच्छी खासी नौकरी ये मान सकते हो ग्रेड फोर्थ की। इसके अलावा अट्ठारह तीन से लेके दो चार दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पे आवेदन आपसे मांगे जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे वेतनमान आप देख लीजिए, अच्छा खासा सैलरी यहाँ पे इसमें मिलता है लेवल फर्स्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही साथ यहाँ पे ये जो वैकेंसी रहेगी, ये वैकेंसी में यहाँ पे देख सकते हो जो पद है वो लेवल फर्स्ट में अट्ठा कार्यालय परिचारी रात्रि प्रहरी, यानी कि एक तरीके से गार्ड मान लीजिए इसको, मैट्रिक पास होना चाहिए, हिंदी इंग्लिश का ज्ञान होना चाहिए, साइकिल चलानी, ये सब कुछ आपके पास में है, आपको पता होगा। इसके अलावा कार्यालय परिचारी जो दरबान होता है वो इससे एक तरीके से लेवल अप ही मान लीजिए, लेकिन सैलरी के हिसाब से लेवल बराबर ही है और वही सेम क्राइटेरिया इसमें भी रखा गया है, सफाई कर्मी का सेम क्राइटेरिया रखा गया है। तो अच्छी खासी ये एक तरीके से फोर्थ ग्रेड वाली वैकेंसी है और अठारह अठारह बीस हज़ार के करीब यहाँ पे इसमें सैलरी मिलती है, स्टार्टिंग सैलरी, और ये आराम से सैलरी तीस चालीस हज़ार के आसपास तक जाती है एक दो साल के बाद में। यहाँ पे पूरा डिटेल डिस्कशन है, नीचे लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। एक एक दो हज़ार चौबीस तक आपकी जो आयु है न्यूनतम वो अट्ठारह साल और अधिकतम सैंतीस साल होनी चाहिए। और यहाँ पे छूट रहती है पाँच साल तीन साल ओबीसी एससी एसटी को। सीधी भर्ती खुली लिखित प्रतियोगिता परीक्षा यहाँ पे होगी, ये आप देख लीजिए यहाँ पे कैसे क्या पैटर्न रहेगा, सारा सब कुछ दे रखा है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आराम से डाउनलोड करके शांति के साथ में आप रीड कर सकते हो। और अप्लाई करना चाहते हो तो अगला वीडियो में डाल दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसा पेपर रहता है, कैसा पैटर्न रहता है, कितनी कट ऑफ जाती है, वो सब कुछ यहाँ पे डिटेल डिस्कशन करेंगे। इस चैनल पर आप बने रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।